बहुत सारे यूट्यूबर हमसे पूछते हैं कि सर सब फॉर सब करना सही है या गलत है। दोस्तों यहाँ पे अगर आप नए यूट्यूबर हैं या फिर पुराने यूट्यूबर हैं तो हर किसी को जानकारी होनी चाहिए कि सब फॉर सब से क्या फ़ायदा है, कितना फ़ायदा है और कितना नुकसान है। तो दोस्तों जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। मेरा नाम कमाल फारूक है, technicalfarooq चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Not fake only tech. दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि सब फॉर सब करना कितना सही है। दोस्तों अक्सर आप जानते होंगे सोशल मीडिया किसी भी प्लेटफॉर्म पे, चाहे Facebook हो, Instagram हो, यूट्यूब हो, वहाँ पे अगर आप जा कर के किसी को comments करते हैं और comments का जवाब मांगते हैं तो चलता है। लेकिन अगर आप एक ही comments को बार-बार, चाहे Facebook हो, Instagram हो या फिर किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो, वहाँ पर जा कर के एक ही मैसेज को बार-बार आप रिपीट करते हैं तो वो मैसेज स्पैम में चला जाता है। जी हाँ दोस्तों, ठीक उसी तरीके से यहाँ पे यूट्यूब पे बहुत सारे यूज़र जो है, क्रिएटर जो है, वो कहते हैं क्या कि सर सब फॉर सब, सब फॉर सब। तो बार-बार एक ही वर्ड को यूज़ करना यूट्यूब का लर्निंग मशीन इसे स्पैम समझ लेता है और आपके comments को स्पैम में डाल देता है और आपके चैनल को भी स्पैम में डाल देता है। उसके बाद से नए-नए तरीके निकले, सब फॉर सब के बदले में support me, support me, support me. इस चीज़ को भी यूट्यूब का लर्निंग मशीन जो है आपको यहाँ पे क्या करता है कि इसको भी स्पैम में डाल देता है। अगर आप सब फॉर सब करते हैं तो अगर लर्निंग मशीन आपके comments को स्पैम में नहीं डालता है तो बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जिसके चैनल पे आप सब फॉर सब करना है, वो जाएगा और आपके comments के आगे तीन डॉट पे क्लिक करेगा और रिपोर्ट स्पैम पे क्लिक कर देगा, तो बाकी आपका खेल ख़त्म। ये दोस्तों यहाँ पे जैसे रिपोर्ट स्पैम पे करेगा तो आपका चैनल जो है स्पैम लिस्ट में चला जाएगा और आपका चैनल जो है ग्रो नहीं करेगा। तो दोस्तों आपको सब फॉर सब नहीं करना है, बल्कि खुद जेन्युइन जो है वो कंटेंट बनाना है और कोशिश कीजिए कि अच्छा से अच्छा कंटेंट बनाए और उसको यूट्यूब का जो लिंक होता है वो जाकर के आप दूसरे वेबसाइट पे सिर्फ और सिर्फ दो चार पाँच बार ही शेयर करें। ऐसा नहीं कि लगातार आप जा कर के Instagram पे, Facebook पे, WhatsApp पे लगातार धनाधन धनाधन आप वहाँ पे लिंक पेस्ट कर रहे हैं, तो इससे स्पैम में चला जाएगा, आपके comments भी स्पैम में चले जाएंगे और आपका जो चैनल है उस पर भी ग्रो होने के चांस बहुत कम हो जाते हैं। तो ऐसे करने से आपका चैनल जो है टर्मिनेट भी हो सकता है और स्पैम लिस्ट में चला जाएगा तो ग्रो भी नहीं करेगा। तो आपको क्या समझ में आया, जो भी समझ में आया, अच्छा या बुरा, comments करना ना भूले। Video अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके comments करना ना भूले। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें। Video देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you so much.